Hey guys, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, हमने Rajasthan Gk के जो 50,000 क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू कर रखी है उसको अपन कंटिन्यू करते हैं। अगर आपको ने अभी तक मुझे Telegram Channel के ऊपर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर Sunil Pachar सर नाम से एक Telegram Channel बना हुआ है। वहाँ पर मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन और पीडीएफ आपको मिल जाती है, तो वहाँ से आप मुझे ज्वाइन कर लेना। देखिए सेशन शुरू करते हैं। भारत में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था कहाँ पर लागू हुई? भारत में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था कहाँ पर लागू हुई? मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, हरियाणा में या फिर आंध्र प्रदेश में? पंचायती राज व्यवस्था की बात हो रही है। देखिए पंचायती राज जो व्यवस्था है वो कौन सी समिति की सिफारिश के आधार पर लागू हुई थी, तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश के आधार पर त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था नागौर के बगदरी गांव में, नागौर कहाँ पर है? राजस्थान का एक डिस्ट्रिक्ट है, नागौर के बगदरी गांव में सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी। पंचायती राज का जनक किसको कहा जाता है? बलवंत राय मेहता को ही पंचायती राज का जनक कहा जाता है, क्योंकि बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश के आधार पर ही त्रिस्तरीय पंचायती राज का गठन किया गया था। इसका उद्घाटन कब किया गया था? तो 2 अक्टूबर को, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर के समदरी गांव में तत्कालीन प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। अच्छा, जो प्रधानमंत्री राजीव गांधी थे उनके प्रयासों से पंचायत जो पंचायती राज है उसको संवैधानिक दर्जा मिला था और तेरहवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में। तेरहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में पंचायती राज को एक संवैधानिक दर्जा मिला था। उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? राजीव गांधी। इसलिए राजीव गांधी को आधुनिक पंचायती राज का जनक कहा जाता है। प्राइम मिनिस्टर जो राजीव गांधी थे उनका जो काल है वो पंचायती राज के लिए स्वर्ण काल भी कहा जाता है। ध्यान रखना, राजीव गांधी के प्रयासों से ही पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा मिला था। तेरहवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में। इसलिए पंचायती राज के लिए स्वर्ण काल जो है वो प्रधानमंत्री राजीव गांधी के काल को ही माना जाता है और राजीव गांधी को ही आधुनिक पंचायती राज का जनक भी कहा जाता है। तेरहवां जो संविधान संशोधन हुआ था उसके तहत सभी पदों के ऊपर महिलाओं को एक बटा तीन आरक्षण प्रदान किया गया था। तेरहवें संविधान संशोधन में ही ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और उसके अंतर्गत उनतीस विषयों का उल्लेख भी किया गया। तेरहवां संविधान संशोधन के अंतर्गत ही भाग चार के अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायतों के संगठन का उल्लेख भी किया गया है। तो इन सभी बातों को आपको ध्यान में रखना है। केवल इतना ही नहीं है कि भारत में सर्वप्रथम पंचायती राज व्यवस्था राजस्थान में लागू हुई थी। जितने भी फैक्ट्स मैंने आपको पंचायती राज व्यवस्था से बताए हैं, कौन सी समिति की सिफारिश के आधार पर लागू हुई थी, पंचायती राज का जनक किसको कहा जाता है, बलवंत राय को, पंचायती राज के लिए स्वर्ण काल राजीव गांधी के काल को, आधुनिक पंचायती राज का जनक राजीव गांधी को कहा जाता है। तेरहवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के अंतर्गत पंडित जवाहरलाल नेहरू ने नागौर के बगदरी गांव में त्रिस्तरीय पंचायती राज का गठन किया था। ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, उनतीस विषयों का उल्लेख किया गया। भाग चार के अंतर्गत अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायतों के संगठन का उल्लेख है। तो ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी है।
राजस्थान इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है कि किस शासक को कलयुग का कर्ण कहा है? कौन सा शासक है जिसको कलयुग का कर्ण कहा है? राव लूणकरण, राय सिंह, राणा सांगा या सवाई जय सिंह? तो देखिए इसका आंसर होगा राव लूणकरण। राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण किसने कहा है? तो बिट्टू सूजा के द्वारा राव जैतसीरो छंद नाम से एक पुस्तक लिखी गई है, इसमें राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा है। राव लूणकरण को दानशीलता की तुलना जो है राव लूणकरण की वो कर्ण से की गई। जो राव लूणकरण थे वो काफ़ी दानवीर थे, तो इनकी जो दानशीलता है इसकी तुलना कर्ण से की गई है, इसलिए इनको कलयुग का कर्ण कहा गया। किसमें कहा गया? राव जैतसीरो छंद नाम की पुस्तक है उसमें कहा गया और वह बिट्ठू सीजा के द्वारा लिखी गई है। अब एक क्वेश्चन एग्जाम में यह भी पूछा जाता है कि राजपूताने का कर्ण किसको कहा है, तो वो राव लूणकरण नहीं होगा। राजपूताने का जो कर्ण है ना वो राय सिंह को कहा, और किसने कहा है? मुंशी देवी प्रसाद ने कहा है, जबकि राव लूणकरण को कलयुग का कर्ण कहा है। इन दोनों क्वेश्चन को आपको अलग अलग ध्यान में रखना है। तो राव लूणकरण क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सांसी जनजाति की उत्पत्ति किस स्थान से मानी जाती है? सांसी जनजाति की उत्पत्ति कौन से स्थान से मानी जाती है? देखिए सर्वाधिक जो सांसी जनजाति है वो भरतपुर जिले के अंतर्गत निवास करती है। अच्छा, आपके मन में कई बार ये सवाल उठता होगा कि जो सांसी जनजाति है वो कौन से धर्म से संबंधित रखती है, हिंदू है, मुस्लिम है या फिर कौन से अदर धर्म से है? तो देखिए जो सांसी जनजाति है वो कौन से धर्म से संबंधित रखती है? हिंदू धर्म से संबंधित रखती है ये। और ये सांसी जनजाति के जो लोग होते हैं वो घुमक्कड़ जीवन व्यतीत करते हैं। कहा जाता है कि सांसी जनजाति है उसकी उत्पत्ति एक सांसमल नाम के व्यक्ति के द्वारा ही इसकी उत्पत्ति हुई है, ऐसी किंवदंतियाँ है वो प्रचलित है। तो सांसी जनजाति है वो सर्वाधिक भरतपुर जिले में निवास करती है और भरतपुर क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। पन्ना उत्पादन में राजस्थान का स्थान कौन सा है? पन्ना उत्पादन में राजस्थान का स्थान कौन सा है? प्रथम स्थान है, दूसरा स्थान है, तीसरा स्थान है या फिर चौथा स्थान है? देश में पन्ना का एकमात्र उत्पादक राज्य कौन सा है? राजस्थान है, इसलिए प्रथम स्थान क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। इसको ध्यान में रखना, राजस्थान जो है वो भारत देश में पन्ने का एकमात्र उत्पादक राज्य है। और राजस्थान में भी कहाँ पर इसका खनन किया जाता है? तो राजसमंद के अंतर्गत। राजसमंद में काला गुमान और गांवगुड़ा नाम की जगह है और अजमेर के अंतर्गत राजगढ़ नाम का जो क्षेत्र है वहाँ पर इस पन्ने का उत्खनन किया जाता है। तो पन्ना उत्पादन में राजस्थान का जो स्थान है वो कौन सा है? प्रथम स्थान है। ऑप्शन फर्स्ट क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, जयपुर को पिंक सिटी का नाम कौन सी पुस्तक में दिया गया? ये क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जयपुर को पिंक सिटी का नाम कौन सी पुस्तक में दिया गया?
सीयुकी नाम की पुस्तक में, हरिपिंगल प्रबंध में, या the royal town of India में, या annals and antiquities of Rajasthan जो कर्नल जेम्स टॉड के द्वारा लिखी गई है उसमें दिया गया। तो कौन सी पुस्तक में दिया गया ये आपको बताना है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा the royal town of India. इसके लेखक कौन थे? श्री स्टेंड्री। श्री स्टेंड्री के द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है और इन्होंने ही सबसे पहले जयपुर को पिंक सिटी नाम का उल्लेख the royal town of India नाम की पुस्तक में किया है। अच्छा, जयपुर को गुलाबी रंग या फिर इसको गेरुआ रंग भी बोलते हैं, उसमें पुतवाने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो वो दिया जाता है राम सिंह द्वितीय को। वहाँ पर आप जय सिंह मत कर देना, राम सिंह द्वितीय को जयपुर शहर को गुलाबी रंग में या गेरुआ रंग में पुतवाने का श्रेय दिया जाता है। और सबसे पहले पिंक सिटी कौन सी पुस्तक में कहा गया? The royal town of India, जिसके लेखक कौन है? श्री स्टेंड्री हैं। नेक्स्ट देखो, गो अभ्यारण्य की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? गो अभ्यारण्य की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? अजमेर, पथमेड़ा, सांचौर या फिर रेवासा। देखिए राजस्थान का प्रथम गो अभ्यारण्य कहाँ पर? अजमेर इसका करेक्ट आंसर होगा। और राष्ट्रीय कामधेनु विश्वविद्यालय की बात आ जाए तो वो पथमेड़ा, पथमेड़ा कहाँ पर आपका? जालोर में है। ठीक है, तो दोनों को अलग अलग है। अजमेर राजस्थान का प्रथम गो अभ्यारण्य, पथमेड़ा जालोर राष्ट्रीय कामधेनु विश्वविद्यालय। इसके अलावा जो आपको सांचौर दे रखा है वो राजस्थान का प्रथम गोमूत्र बैंक है। राजस्थान का प्रथम गोमूत्र बैंक कौन सा है? सांचौर। और ये कहाँ पर है? ये भी जालोर में है। और राजस्थान का प्रथम सप्त गोमाता मंदिर तो वो कहाँ पर है? रेवासा में। रेवासा कहाँ पर है? सीकर जिले में। राजस्थान का प्रथम सप्त गोमाता मंदिर कहाँ पर है? रेवासा सीकर में है। राजस्थान का प्रथम गोमूत्र बैंक कहाँ पर है? सांचौर जालोर में है। राष्ट्रीय कामधेनु विश्वविद्यालय कहाँ पर है? पथमेड़ा जालोर में है। और राजस्थान का प्रथम गो अभ्यारण्य कहाँ पर है? अजमेर में है। इसके अलावा सर्वाधिक जो गोवंश है वो राजस्थान में उदयपुर जिले में पाई जाती है और न्यूनतम गोवंश है वो राजस्थान में धौलपुर जिले में पाई जाती है। तो अजमेर क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, भराव क्षमता की दृष्टि से पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? भराव क्षमता की दृष्टि से पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध पूछा है। राजस्थान का सबसे बड़ा बांध नहीं पूछा आपको, पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध पूछा है। क्वेश्चन को ध्यान से देखना और भराव क्षमता की दृष्टि से पूछा है। जाखम बांध, जवाई बांध, सरदार सरोवर बांध या फिर कडाना बांध। भराव क्षमता की दृष्टि से पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? जवाई बांध है। और जवाई बांध कहाँ पर है? पाली में है। और सही परियोजना से इसको पानी की आपूर्ति होती है। मारवाड़ का अमृत सरोवर भी इस जवाई बांध को ही कहा जाता है। इसका जो निर्माण है वो ग्रेनाइट पत्थर और चूने से इसका निर्माण हुआ है। किसका? जवाई बांध का। अब मैंने आपको एक क्वेश्चन पूछा था कि राजस्थान का सबसे बड़ा बांध, इसको मत बोलना, इसका मतलब राजस्थान का जो सबसे बड़ा बांध है भराव क्षमता की दृष्टि से, तो वो कौन सा है? वो है राणा प्रताप सागर चित्तौड़गढ़ में। जैसा कि आपको पता है कि चंबल नदी के ऊपर चार बांध बने हुए हैं, एक मध्य प्रदेश में और तीन राजस्थान में। तो अब वो कौन कौन से हैं उसकी बात अपन किसी और क्वेश्चन में करेंगे। लेकिन राणा प्रताप सागर है चित्तौड़गढ़ में, वो राजस्थान का सबसे बड़ा भराव क्षमता की दृष्टि से बांध है। और पश्चिमी राजस्थान का सबसे बड़ा बांध है वो भराव क्षमता की दृष्टि से वो कौन सा है?
जवाई बांध है और ये कहाँ पर आपका पाली जिले में स्थित है। इसी को मारवाड़ का अमृत सरोवर भी कहा जाता है। राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र जिला कौन सा है? राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र जिला पूछा है आपसे, राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र स्थान नहीं पूछा, क्योंकि दोनों अलग अलग है, इसलिए आपको जानना जरूरी है। देखिए राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र अगर आपको जिला पूछा जाए तो वो कौन सा होगा? झालावाड़ होगा, क्योंकि यहाँ पर 100 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा होती है, इसलिए राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र जिला कौन सा होगा? झालावाड़ होगा। लेकिन अगर आपको राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र स्थान पूछा जाए तो वो कौन सा होगा? माउंट आबू होगा, जो कि सिरोही जिले में स्थित है, आप सभी को पता होगा। तो झालावाड़ क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, श्री सरस्वती पुस्तकालय कहाँ है? श्री सरस्वती पुस्तकालय कहाँ पर है, जो कि अलभ्य और दुर्लभ्य साहित्य का एक अप्रितम खजाना है? ये कहाँ पर आपको बताना है। लाडनू नागौर में, वनस्थली टोंक में, तिलोनिया अजमेर में या फिर कोटा में। तो देखिए इसका आंसर होगा लाडनू नागौर। लाडनू नागौर में सरस्वती पुस्तकालय है, जो कि अलभ्य और दुर्लभ्य साहित्य का एक अप्रितम खजाना है। लड़कियों के लिए जो प्रसिद्ध विद्यालय है वो पंडित हीरालाल शास्त्री के द्वारा स्थापित किया गया था, जिसको वनस्थली विद्यापीठ के नाम से भी जानते हैं। ये वनस्थली टोंक में स्थित है। इसके अलावा S W R C, S W R C ये कहाँ पर है? तिलोनिया अजमेर में स्थित है। एस डब्ल्यू आर सी का मतलब होता है सोशल वर्क रिसर्च सेंटर, तो ये तिलोनिया अजमेर में है। इसके अलावा राजस्थान में दूरस्थ शिक्षा के लिए उत्तरदायी जो विश्वविद्यालय है वो कहाँ पर आपका कोटा में है, तो ये तो आपको पता होगा। इसके अंतर्गत लाडनू नागौर क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा श्री सरस्वती पुस्तकालय कहाँ पर है? Ladnun Nagaur is the correct answer. तो उम्मीद आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करके मोटिवेट करें, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि उनको भी अपनी स्टडी के अंतर्गत बेनिफिट मिल सके। अगर ये सीरीज जारी रखनी है तो आप मुझे कमेंट करके बता देना। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, and for the time being this is the end of the video. Thanks for listening, as always God bless you all.